स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे चैनल में। तो गाइस आईसीआर के लिए जो SCIENCE का प्रैक्टिस सेट मैं यहाँ पे लेके आए, SCIENCE का, विज्ञान का, जो आपके NCERT PATTERN पे आधारित है, इसमें से प्रश्न आपको एग्जाम में जरूर से देखने को मिलेंगे। जिनका एग्जाम हाल ही में है वो लोग तो ज़रूर देख के जाइएगा। तो यहाँ से आपके बहुत प्रश्न फंसने वाले हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं यहाँ पे पहला प्रश्न। तो पहले प्रश्न कहते हैं कि रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को ख़राब होने से बचाता है क्योंकि, देखिए पूरी 1000 प्रश्नों की पीडीएफ मैंने तैयार कराई थी, अगर आप चाहिए तो ले सकते हैं। तो रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को ख़राब होने से बचाता है क्यों? देखिए जो फ्रिज होता है इसमें खाद्य पदार्थ ख़राब नहीं होता, इसकी वजह होती है कि इसके न्यून तापमान पर जितने भी रोगाणु हैं मर जाते हैं। क्या इसका जो न्यूनतम तापमान होता है इसके अंदर, उस पर जितने भी रोगाणु होते हैं सारे के सारे मर जाते हैं, यही इसका रीज़न होगा। संख्या अगला देखिए तो इसमें कहते हैं कौन रक्त कण रक्त जमने में सहायक होता है, यानी कि जो रक्त जमता है वो रक्त का थक्का जो जमता है उसमें कौन सहायक होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लेटलेट्स। सभी को पता है जो प्लेटलेट्स हैं ये डेंगू रोग में सबसे ज़्यादा घट जाती हैं, तो इन्हीं के कारण लोगों की मृत्यु हो जाती है क्योंकि प्लेटलेट्स जो उसमें बिल्कुल नील हो जाती हैं धीरे धीरे अगर सही से इलाज नहीं मिला तो। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं यहाँ पर कि हानिकारक रोगाणुओं को नष्ट कर रोगों से रक्षा करता है। ठीक है, हानिकारक रोगाणुओं को नष्ट करके रोगों से जो रक्षा करता है वो कौन करता है, तो वो हो जाएंगे डब्ल्यूबीसी। ठीक है, डब्ल्यूबीसी का मतलब क्या है, जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं ये आपको रोगाणुओं को नष्ट करके शरीर को प्रतिरक्षा प्रदान करते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं इसमें कि जो प्राणवायु है इसका नाम क्या है। जो प्राणवायु है ये कौन सी होगी, तो सभी को पता ही ऑक्सीजन जो होती है आपकी ओ टू, ये आपकी प्राणवायु में गिनी जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखें, जल्दी जल्दी सारे प्रश्न करेंगे ताकि आपका प्रैक्टिस। अगले क्वेश्चन की बात कर लीजिए तो कहते हैं ध्वनि या शोर को तीव्रता, जो ध्वनि या शोर की तीव्रता नापने के लिए यहाँ पर किस इकाई का यूज किया जाता है, तो याद रखिए डेसिबल। किसको डेसिबल में हम मापते हैं किसी भी शोर या फिर ध्वनि को, तो याद रखेंगे ये इसकी यूनिट होती है। क्वेश्चन नंबर अगला देख कहते हैं किस लेंस को दूर दृष्टि दोष में प्रयोग किया जाता है। जिन लोगों को दूर दृष्टि रोग होता है उनके लिए किस लेंस का प्रयोग होता है, तो याद रखेंगे वो होता है उत्तल लेंस का। कौन सा उत्तल लेंस जो होता है वो यूज किया जाता है जिनके दूर दृष्टि दोष रोग होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए कहते हैं जो इंसुलिन का हार्मोन स्रावित होता है। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आपको लग भी रहा होगा। तो इंसुलिन जो हार्मोन है वो कहाँ से स्रावित होता है, तो याद रखेंगे ये होता है आपकी लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं से। कहाँ से? लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं से इंसुलिन का स्राव होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा तो इसमें कहते हैं इनमें से कौन सा एक संक्रामक रोग। संक्रामक रोग का मतलब क्या है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति से इसमें से कौन सा रोग फैलता है, तो याद रखेंगे ये होता है प्लेग रोग। प्लेग जो होता है ना, ये चूहों के ऊपर पाए गए छोटे छोटे टिश्यू जो होते हैं उनकी मदद से प्लेग फैलता है और ये एक महामारी के रूप में फैलता है, यानी कि बहुत तेज़ी से इसका प्रसार होता है जैसे कि कोविड का होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे हम।
तो क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर नौ कहता है कि टाइफाइड रोग किस रोगाणु द्वारा फैलता है। जो रोग होता है टाइफाइड, यह किस रोगाणु के द्वारा फैलता है? तो याद रखेंगे दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा आपके लिए वो बहुत ही आसान है, क्योंकि देखिए ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, वो आपका हो जाएगा साल्मोनेला टाइफी। क्या इसके नाम में भी पता चलता है कि साल्मोनेला टाइफी इसका राइट आंसर हो। तो अगले क्वेश्चन की बात कर लीजिए तो कहते हैं कि वायु द्वारा रोग कौन सा फैलता है। जो ठीक है, वायु द्वारा जो फैलने वाला रोग है वो कौन सा हो जाएगा इनमें, तो याद रखेंगे एक तो आपका चेचक और दूसरा तपेदिक। ठीक है, ये दोनों रोग जो होते हैं ये वायु के द्वारा फैलते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका गा वाला। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं कि जो पार्सेक इकाई है वो किस चीज़ की, जो पार्सेक एक इकाई होती है वो किस चीज़ की होती है, तो सभी को पता है डिस्टेंस मापने की एक दूरी होती है। क्या होती है? डिस्टेंस मापने की एक दूरी होती है, यानी कि आपकी याद राइट रखेंगे ये आपका दूरी का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं एक खगोलीय इकाई संबंधित है। एक जो खगोलीय इकाई है वो किससे संबंधित रहेगी, तो बारह का राइट आंसर हो जाएगा सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से। किससे? सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से संबंधित है क्या एक खगोलीय इकाई। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे का बिल्कुल सही होगा। सारे प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के भी हैं जो पूछे जा चुके हैं विभिन्न एग्जाम्स में। तो कहते हैं रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करता है, तो रॉकेट जो किस सिद्धांत पर काम करेगा, तो इसका राइट आंसर बहुत आसान है, वो हो जाएगा न्यूटन का तृतीय नियम। कौन सा? न्यूटन का तृतीय नियम जो होता है वो रॉकेट इस पे सिद्धांत पे काम करता है, action reaction are always equal and opposite वाला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा तो इसमें कहते हैं कि शरीर का वजन जो है वो कहाँ कहाँ पे चीज़ें, क्या चीज़ें इसमें होंगी देखिएगा। जो शरीर का वजन है बेसिकली वो क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ध्रुवों पर सबसे ज़्यादा होता है। किसमें? शरीर का जो वजन होता है, आपका जो बॉडी वेट है, ये ध्रुव जो होते हैं ना, वहाँ जो पोल्स हैं आपके नॉर्थ और साउथ, वहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको वजन होगा, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं यहाँ पर कि बर्फ़ पानी में तैरती है परंतु अल्कोहल में डूब जाती है, ऐसा क्या रीज़न होता है? तो बर्फ़ जो होती है वो पानी में तो तैरती है परंतु अल्कोहल में डूब जाती है, तो इसका रीज़न जो होता है वो होता है बर्फ़ पानी से हल्की होती है और अल्कोहल से भारी होती है। क्या होगा? बर्फ़ जो है पानी से हल्की होती है और अल्कोहल से भारी होती है, इसीलिए बर्फ़ जो है अल्कोहल में डूबता है, पानी में तैरता है। क्वेश्चन नंबर अगले देखिए, अगर आप क्विक रिवीजन के लिए मटेरियल चाहते हैं ना तो आपको सामाजिक विज्ञान के एक हज़ार प्रश्न MCQ टाइप में, विज्ञान के आपको एक हज़ार प्रश्न मिलेंगे, करंट अफेयर प्लस जी के एक हज़ार प्रश्न, लूसेंट के एक हज़ार one लाइनर, पाँच MOCK TEST आपके भी दिए जा रहे हैं, एग्रीकल्चर की एक पीडीएफ one लाइनर मिलेगी। तो सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। कितने रुपये में? मात्र पैंतीस रुपये में। पैंतीस रुपया आपके लिए ज़्यादा नहीं होगा एक एग्जाम की दृष्टि से देखते हुए, क्योंकि ये सिर्फ मेहनत का पैसा, जितना मेहनत लगी है इस पीडीएफ को बनाने में तो वही लिया जा रहा है आपसे। तो आप इसको ले सकते हैं। नीचे WhatsApp नंबर आपको दिख रहा है, इस पर कॉल मत कीजिएगा, सिर्फ आप मैसेज कर देना, आपको मिल। कहते हैं किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है, तो वो एक तापमान आपको बताना है जिस पर जल का घनत्व जो है वो अधिकतम होता है। तो क्या होगा? चार डिग्री सेल्सियस। कौन सा? चार डिग्री सेल्सियस आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस पे क्या होता है? इस पे जल का घनत्व ये आपका अधिकतम होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं बादल किस कारण से वायुमंडल में तैरते हैं। अब वायुमंडल में बादलों के तैरने का प्रमुख कारण है वो क्या होगा? तो देखिएगा ये होता है आपका निम्न घनत्व का।
निम्न घनत्व इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखेंगे इनका जो घनत्व है, जिनकी डेंसिटी है वो बहुत कम होती है, इसी वजह से बादल तैरते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो इसमें कहते हैं कि साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब क्या होता है। ठीक है, साबुन के बुलबुले के जो अंदर का दाब है वो होता है यहाँ पे वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, जो आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उससे अधिक होता है साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब प्रेशर। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं कि सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है। जो सूर्य की ऊर्जा है यानी कि जो आपकी सोलर लाइट है यह किस चीज़ से उत्पन्न होती है, तो बहुत बार प्रश्न पूछा गया है, तो होगा आपको नाभिकीय संलयन द्वारा। किसके द्वारा? नाभिकीय संलयन के द्वारा सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है। ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह, ठीक है, एक साइकिल सवार है वो किसी मोड़ में घूमता है तो वह क्या होगा, वो अंदर की ओर झुकता है। आप देखिए, आप भी साइकिल चलाते हैं तो किसी मोड़ पे जाते हैं तो आप अंदर की तरफ थोड़ा सा झुक जाते हैं, तो ये आपकी स्टेबिलिटी बनाने के लिए होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं वॉशिंग मशीन का कार्य क्या है। तो वॉशिंग मशीन का जो कार्य सिद्धांत है वो किस पे बेस्ड होता है, तो सभी को बताना चाहिए वो अपकेंद्रण पे, किस पे, अपकेंद्रण पे बेस्ड होता है वॉशिंग मशीन का कार्य। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं कि जब देखिए तो जब तक पत्थर को चाँद की सतह पर पृथ्वी से लाया जाता है तो क्या होगा। जब एक पत्थर को चाँद से पृथ्वी की सतह पर लाया जाएगा तो देखिए इसमें चेंज क्या होगा, इसका जो वेट है वो बदल जाएगा, क्योंकि वहाँ पर एक बटा छः कम है पृथ्वी से, ठीक है। तो अब क्या होगा, यहाँ पे इसका वेट बदल जाएगा, लेकिन इसका जो डेंसिटी वो मास जो है वो उसका हमेशा समान रहेगा, ठीक है। किसी वस्तु का मास जो होता है वो ग्रेविटी हटा करके ही यहाँ पे काउंट किया जाता है, और बाकी जो वेट होता है वो ग्रेविटी इंक्लूडेड होता है। तो याद रखेंगे इसका मास जितना चंद्रमा पर रहेगा उतना ही पृथ्वी पर रहेगा, और जो आपका वेट है ये चेंज होगा, ये आपका यहाँ पे चेंज होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं जो आपका लोलक का आवृत काल किस पे डिपेंड करता है। जो लोलक है इसका आवृत काल किस पे डिपेंड करेगा, तो याद रखेंगे ये होगा लंबाई के ऊपर निर्भर करता है। किस पे, लंबाई के ऊपर निर्भर करता है क्या, लोलक का आवृत काल। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं यहाँ पर कि जल जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट जला जाता है तो पृष्ठ तनाव पे क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। जो शुद्ध जल है यानी कि जो आपका शुद्ध जल बिल्कुल साफ, जैसे कि फ्रेश वाटर कह सकते हैं, तो फ्रेश वाटर में अगर डिटर्जेंट डालेंगे तो उसके जो पृष्ठ तनाव होता है, उसका सरफेस टेंशन होती है, उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, तो वो घट जाता है। देखिए दोस्तों, आप कुछ भी कह लीजिए, लेकिन इस पीडीएफ से ना प्रश्न आपको एग्जाम में इतने सारे देखने को मिलेंगे कि वाकई में आप कहेंगे कि भैया आपका जितना भी आपने पढ़ाया था, जितनी आप पीडीएफ दी थी, वो फंसा ज़रूर था, ठीक है, क्योंकि पीडीएफ जो है बहुत मेहनत से बनवाई गई है, एक एक प्रश्न को यहाँ पे देख करते हुए। क्वेश्चन नंबर अगला है कि सान्यता की इकाई क्या होती है। जो आपकी सान्यता है इसकी इकाई क्या होगी, तो याद रखेंगे पॉइज। क्या होगा, सान्यता की इकाई जो होगी वो पॉइज होगी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे का बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? ठीक, गुरुत्वाकर्षण के जो सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन वो किसने किया था? तो याद रखेंगे ये हो जाएगा न्यूटन। किसके द्वारा किया गया था? न्यूटन के द्वारा किया गया था गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का उत्पादन। तो ऑप्शन नंबर जो है का वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि घड़ी की स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा कौन सी होती है? ठीक है, जो घड़ी की स्प्रिंग है ना, जिससे आप चाबी कह सकते हैं देसी भाषा में, तो उसमें कौन सी जो एनर्जी है वो स्टोर होती है? तो याद रखेंगे कौन सी, स्थितिजिक ऊर्जा, यानी कि जो आपकी स्थितिजिक ऊर्जा होती है वो इसमें स्टोर होती है। याद रखेंगे स्थितिज ऊर्जा इसमें स्टोर होती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है क्योंकि, अब चंद्रमा पे वायुमंडल नहीं है तो क्यों नहीं है? तो देखिएगा तो क्योंकि, चलिए मैं पूरा क्वेश्चन आपको दिखा देता हूँ। तो इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ पर जो परमाणुओं का पलायन वेग उसके मध्य मार्ग माध्य मूल वेग से कम है। ठीक है, चंद्रमा पर जो वायुमंडल नहीं है तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। यहाँ परमाणुओं का पलायन उसके वेग उनके वर्ग माध्य मूल वेग से कम है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं एसआई सिस्टम में तापमान की यूनिट क्या होती है। जो आपका एसआई सिस्टम है उसमें जो टेम्परेचर है इसकी यूनिट क्या पूछी गई है ये आपको बताना है। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी? तो देखिएगा आपका उनतीस का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा यहाँ पे केल्विन। किसकी? केल्विन होगी इसकी टेम्परेचर की यूनिट एसआई सिस्टम में। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि निम्नलिखित तापमापियों में से किसे पायरोमीटर कहा जाता है। ठीक है, पायरोमीटर किसे कहा जाता है? तो तीस का जो राइट आंसर होगा इससे क्या नापा जाता है? विकिरण तापमापी है। ठीक है, क्या है ये? विकिरण तापमापी है, याद रखेंगे पायरोमीटर। क्वेश्चन नंबर इसका राइट आंसर होगा बी वाला। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं कि जो लोलक घड़ियाँ गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं, जो लोलक जो यानी कि जो ऐसे घूमता नहीं रहता है, ऐसे ऐसे करके कट कट चलता रहता है, मतलब ऐसे घूमता रहता है जो घड़ियों में, तो वो गर्मी में क्या होता है बहुत मतलब थोड़ी स्पीड उसकी कम हो जाती है, सुस्त हो जाती है। तो इसका रीज़न जानते ही होता है, रीज़न होता है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लोलक की जो है लंबाई वो बढ़ जाती है जिसके दौरान दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है। ठीक है, जो यहाँ पे इतना दोलन होता है वो जिसकी लंबाई बढ़ जाएगी ना तो ये होता है कि जो इसका टाइम पीरियड भी बढ़ जाएगा, तो इसी कारण यहाँ पे ये होता है, याद रखें गर्मियों में। क्वेश्चन नंबर अगला है कि निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है। ठीक, ऊष्मा का जो सर्वोत्तम चालक है वो कौन सा होगा? तो याद रखेंगे वो होगा आपका यहाँ पर पारा, जो मरकरी है ना, ये मरकरी जो है ये आपका ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं जो आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेरण कहलाता है। ठीक है, आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा संवहन। क्या संवहन कहलाता है आणविक क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि शीतकाल में कपड़े हमें गर्म क्यों रखते हैं, क्यों? ठीक है, शीतकाल में कपड़े गर्म क्यों रखते हैं? क्योंकि शरीर से उष्मा को बाहर जाने से रोकते हैं। देखिए पूरा NCERT का कॉन्सेप्चुअल पैटर्न है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं यहाँ पर किसी ठोस पदार्थ को बिना द्रव में बदले सीधे वाष्प में परिवर्तित होने को क्या कहते हैं? अब सीधे सीधे ठोस से अगर कोई चीज़ वाष्प में बदल रही है तो उसको क्या कहते हैं? सभी को कहते हैं सब्लिमेशन या फिर ऊर्ध्वपातन कहते हैं। जैसे कपूर होता है वो सीधे क्या होता है, ठोस में होता है और सीधे जो कहते हैं वाष्प में कन्वर्ट हो जाता है, तो याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि छत्तीस में गर्मी के दिनों में मिट्टी के बर्तन में रखा पानी ठंडा हो जाता है। ठीक है, गर्मी के दिनों में मिट्टी के बर्तन में रखा पानी ठंडा हो जाता है, इसका रीजन जानते हैं क्या होता है? वो होता है वाष्पीकरण के कारण। किसके कारण? वाष्पीकरण के कारण ये जो पानी है वो ठंडा हो जाता है, इसीलिए जैसे जो मटके होते हैं मिट्टी के उसमें पानी रखा जाता है गर्मियों में। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कमरे को ठंडा किया जा सकता है, जो कमरा है उसको कैसे ठंडा किया जा सकता है? तो थर्टी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे अगर कंप्रेस्ड जो गैस है उसको छोड़ देंगे, जो आपकी संपीड़ित गैस है उसको छोड़ देंगे तो कमरा ठंडा हो जाता है। ठीक है, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला कहता है कि जो ब्लैक बॉडी किसकी विकिरण को अवशोषित कर सकती है? ठीक है, ब्लैक बॉडी किसकी विकिरण को अवशोषित कर सकती है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? केवल उच्च तरंग दैर्ध्य, जिनका हाई वेवलेंथ होता है सिर्फ और सिर्फ उन्हीं के ऑब्जर्व करती है ब्लैक बॉडी। ठीक है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए कहते हैं कि ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है। ठीक है, ध्वनि तरंगों की जो प्रकृति होती है, जो नेचर होता है साउंड वेव्स का, वो कैसा होता है? तो याद रखेंगे वो आपका हो जाएगा अनुदैर्ध्य। कैसा? अनुदैर्ध्य होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो इसमें कहते हैं कि ध्वनि का तारत्व किस पर डिपेंड करता है। ध्वनि का जो तारत्व होता है वो किस पर डिपेंड करेगा? तो याद रखेंगे चालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो आपका आवृत्ति पर डिपेंड करेगा। किसके? आवृत्ति पे डिपेंड करेगा, तो सभी को पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं यहाँ पर कि किस माध्यम में ध्वनि सबसे तेज चलती है। तो कौन सा एक ऐसा माध्यम है जहाँ पर ध्वनि सबसे ज़्यादा स्पीड से ट्रेवल करती है? तो वो हो जाए आपका ठोस। क्या? ठोस में सबसे ज़्यादा तेज़ी से ये गति करती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु में ध्वनि तरंगों द्वारा उत्पादित नहीं होता। ठीक है, कौन सा एक वायु में ध्वनि तरंगों द्वारा उत्पादित नहीं होगा? तो 42 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये आपका ध्रुवण हो जाएगा। ठीक है, जो पोलराइजेशन होता है ये इसमें नहीं होगा, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं सोनार अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है। अब जो सोनार होता है यह किस चीज़ के लिए आ, मतलब अक्सर प्रयोग किया जाता है? तो ये नाव संचालकों के लिए। किसके लिए? जो पनडुब्बियाँ हैं, जो बड़े बड़े नाव वगैरह शिप्स होती हैं ना, उनके लिए सोनार का उपयोग किया जाता है, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती। जो आपकी ध्वनि तरंगें हैं, जो आपकी साउंड वेव्स होती हैं, वो किस में ट्रेवल नहीं करेंगी? तो याद रखेंगे वो किसमें, जो वैक्यूम होगा, जो निर्वात होगा, इसमें ट्रेवल नहीं करेंगी। बाकी ठोस में, द्रव में और गैसियस माध्यम तीनों में यह ट्रेवल करेंगी, लेकिन वैक्यूम में नहीं करेंगी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं किसी संगीत यंत्र की ध्वनि तीव्रता मापी जाती है। किसी संगीत ध्वनि की संगीत यंत्र जो है उसकी तीव्रता अगर मापतेंगे, इंटेंसिटी मापेंगे तो कैसे मांगेंगे, सभी को पता है डेसिबल में। क्या मांगते हैं, डेसिबल में मापते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है। जो प्रकाश तरंग है ना, जो लाइट वेव है, ये किस प्रकार की वेव है, तो याद रखेंगे अनुप्रस्थ है। कैसी, ये अनुप्रस्थ वेव है। छियालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो यहाँ पे कहते हैं कि प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की थी। प्रकाश का जो विद्युत चुंबकीय स्वरूप है इसकी खोज किसके द्वारा करी गई थी, तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मैक्सवेल। कौन, मैक्सवेल हैं जिन्होंने जो प्रकाश था उसके विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं प्रकाश का विद्युत प्रभाव का प्रतिपादन किसने किया था। ठीक है, जो प्रकाश है इसका विद्युत प्रभाव का जो प्रतिपादन किया था किसने किया था, तो सभी को पता है आइंस्टाइन हो जाएंगे। ठीक है, आइंस्टाइन ने प्रकाश के विद्युत प्रभाव का प्रतिपादन किया। देखिए लाइट वाला जो चैप्टर है ना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है आपके हर एग्जाम के लिए, और ये इसीलिए पूछा भी जाता है क्योंकि लोगों को थोड़ा सा कन्फ्यूजन इसमें ज़्यादा रहती है। ट्रांसवर्स वेव और अनुदैर्ध्य, ये जितनी भी तरंगें इनमें बहुत ज़्यादा, तो जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा रहेगा। तो प्रकाश का वेग किस में अधिकतम होता है, जो प्रकाश का वेग है वो किस में अधिकतम होता है, तो याद रखेंगे इसमें होगा, ये निर्वात में अधिकतम होता है, याद रखेंगे। चलिए ये आपका निर्वात में होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं यहाँ पर कि चंद्र ग्रहण गठित कब हो, घटित कब होता है। चंद्र ग्रहण जब होता है तो वह किस दिन होता है, तो याद रखेंगे ये होता है पूर्णिमा के दिन। कब, पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण होता है। कब, पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए यहाँ पे तो कहते हैं कि पानी में डूबी हुई लकड़ी मुड़ी हुई दिखाई देती है। ठीक है, पानी में डूबी हुई लकड़ी जो है वो मुड़ी हुई दिखाई देती है, इसका कारण क्या होता है बेसिकली, तो देखेंगे तो उसका कारण जो होता है वो प्रकाश का अपवर्तन होता है। क्या होता है, प्रकाश का अपवर्तन इसका कारण होता है। पानी में जो डूबी हुई लकड़ी है वो हमेशा मुड़ी हुई प्रतीत होती है थोड़ी सी। क्वेश्चन नंबर अगला है कि इंद्रधनुष किस कारण से बनता है। जो इंद्रधनुष है इसका रीजन क्या है बनने का, तो याद रखेंगे इंद्रधनुष बनने का जो रीजन होता है 52 का राइट आंसर होगा वो अपवर्तन और परावर्तन। क्या होगा इसमें, अपवर्तन और परावर्तन दोनों जो यहाँ पे चीज़ें लगती हैं। ठीक है, अपवर्तन और परावर्तन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि तरल से भरे हुए बीकर का कुछ कारण, कुछ तल जो है किस कारण से कुछ ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। मान लीजिए कोई एक बीकर है तो इसमें जूता भरा होता है तो लगता है कि यहाँ पे थोड़ा सा और ज़्यादा ही ऊपर है, गहराई कम है। जैसे किसी चीज़ को देखें तालाब को लगता है कि गहराई इसकी कम है, लेकिन एक्चुअल में वो गहराई ज़्यादा होती है। तो ऐसा क्यों होता है, तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए इसका राइट आंसर जो है अपवर्तन। अपवर्तन एक प्रोसेस होती है जिसके कारण ये चीज़ें होती हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, सभी को पता है टोटल सात रंग होते हैं। कौन से होते हैं, विबग्योर, आप याद कर लीजिएगा, ये सारे के सारे इसी के रंग होते हैं, जैसे violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो यहाँ पे कहते हैं कि प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो इसकी, ठीक है, जो प्रकाश किरण है, जो एक प्रकाश किरण है वो अगर एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाएगी तो बेसिकली यहाँ पे क्या चीज़ रहेगी, वो रहेगा इसकी जो आवृत्ति होती है ना, जिसकी आवृत्ति होगी वो हमेशा जो है समान बनी रहेगी, आवृत्ति कभी भी चेंज नहीं होती है अगर वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, ट्रेवल करती है तो। क्वेश्चन नंबर अगला है, यहाँ पे कहते हैं कि सूर्यास्त और सूर्यास्त के समय, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय जो लालिमा दिखाई देती है, जैसे सुबह सुबह कहते हैं लाल लाल मौसम दिखता है, शाम को जब सूरज डूबता है तब भी आपको ऐसे ही कुछ दिखता है, तो वह किसके कारण होता है? प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण। याद रखेंगे किसके कारण? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। क्वेश्चन नंबर अगला कहता है कि इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण सबसे ज़्यादा होता है? तो कौन सा रंग है जिसका विक्षेपण सबसे ज़्यादा होगा? तो याद रखेंगे वो कौन सा होता है? बैंगनी। कौन सा बैंगनी रंग जो होता है उसका विक्षेपण यानी उसका डेविएशन सबसे ज़्यादा होता है। सबसे कम किसका होता है? ये होता है रेड का, ठीक है। विबगोर आपने बताया था तो वायलेट सबसे ज़्यादा होता है, लास्ट में आता है आर, तो रेड जो है वो सबसे कम होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए यहाँ पे, तो कहते हैं कि वाहन पीछे से आने वाली वस्तुओं को देखने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? जो वाहन है वो पीछे से आने वाली वस्तुओं में किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखेंगे क्या हो जाएगा आपका अवतल दर्पण, इसका राइट आंसर क्या होगा? ये अवतल, माफ़ कीजिएगा, ये उत्तल दर्पण इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है सी बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं कि रोगियों को दांत देखने में दंत चिकित्सकों द्वारा प्रयुक्त दर्पण कौन सा होता है? ठीक है, रोगियों के दांत जो डेंटिस्ट के द्वारा एक दर्पण यूज़ किया जाता है तो वो कौन सा होगा? अवतल हो जाएगा। किसका होगा? अवतल, इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं दाढ़ी बनाने के लिए काम में लेते हैं। ठीक है, दाढ़ी बनाने के लिए कौन सा हम आ, मिरर काम में लेते हैं? तो याद रखेंगे ये हो जाएगा आपका कौन सा? अवतल दर्पण। क्या अवतल दर्पण का यूज करते हैं दाढ़ी बनाने के लिए हम। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो यहाँ पे कहते हैं यहाँ पर कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आंख पर कहाँ बनता है? किसी वस्तु का अगर प्रतिबिंब देखें, किसी जो ऑब्जेक्ट का जो इमेज है वो कहाँ पे बनती है? किसी आंख में हम अगर कोई चीज़ देखते हैं तो कहाँ पे इमेज बनती है? तो वो रेटिना पे बनती है। कहाँ? रेटिना, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि एक वस्तु दो समानांतर समतल दर्पणों के बीच में रखी गई है तो बने प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी? ठीक है, एक समानांतर है, ठीक है, जैसे आप किसी बाल कटाने जाते हैं किसी सैलून में तो देखते हैं उसमें अनगिनत दिखाई देते हैं। समानांतर मतलब यहाँ पे आप होते हैं, इधर भी शीशा लगा होता है, इधर भी लगा होता है, तो उसमें क्या बनती है? अनंत बनते हैं। याद रखेंगे समानांतर रखे हुए समतल दर्पणों में अनंत यानी कि इन्फिनाइट चित्र बनते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं प्रकाश का निम्नलिखित में से कौन सा रंग प्रिज्म से होकर सबसे कम अपसरित होता है? ठीक है, प्रिज्म से अगर गुजारते हैं तो सबसे कम अपसरित कौन सा होता है, सबसे कम कौन फैलता है? तो याद रखेंगे रेड कलर होता है, जो लाल कलर रहते हैं सबसे कम फैलता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं तीन मूल रंग कौन से होते हैं, जो के मूल रंग कौन से होते हैं, तीन याद रखेंगे, वो कौन से हैं ये पूछ लिए जाते हैं क्योंकि इसको लोग याद नहीं कर पाते हैं। तो नीला, लाल और हरा, ये तीन मूल रंग माने गए हैं। नीला, लाल और हरा, ये तीन मूल रंग हैं। क्वेश्चन नंबर अगला कि सूर्य की किरणों में कितने रंग होते हैं, तो ये तो सात हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं जो आयरिस का काम क्या होता है, जो आपकी आयरिस है, जो आंखों में आयरिस होती है, इसका बेसिकली काम क्या होता है। तो छाछठ का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका आँख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करना। क्या, आँख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करना, ये आयरिस का काम होता है। ये क्या करती है, सारा जो कंट्रोल करती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं यहाँ पर कि नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से का प्रतिरोपित किया जाता है, प्रतिरोपण किया जाता है। किसी अगर आप अपनी आंख डोनेट करना चाहते हैं तो आपकी आंखों का कौन सा हिस्सा जो है डोनेट किया जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा कॉर्निया। क्या होता है, कॉर्निया डोनेट किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं यहाँ पर कि निकट दृष्टि दोष में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जो आपका निकट दृष्टि दोष होता है, जो मायोपिया होता है, इसमें कौन सा प्रयोग किया जाता है, तो आपका हो जाएगा अवतल लेंस। क्या, अवतल लेंस का इसमें प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं ल्यूमेन मात्रक किस चीज़ का है, ठीक है। ल्यूमेन जो मात्रक है वो किस चीज़ का है, तो सिक्सटी नाइन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा ज्योति फ्लक्स का, ठीक है। ज्योति फ्लक्स का जो ल्यूमेन मात्रक होगा, जिसका क्या होगा, यूनिट हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सिक्सटी नाइन का सही क्या होगा, आपका हो जाएगा का यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर माफ़ कीजिएगा यहाँ पे हमने तो बताया ये वाला है ना, चलिए कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि दूरबीन का आविष्कार किसके द्वारा, जो दूरबीन है इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, तो सत्तर का राइट आंसर आपका हो जाएगा गैलीलियो। किसके द्वारा, गैलीलियो के द्वारा दूरबीन का आविष्कार किया गया था। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं तारे टिमटिमाते हैं, ठीक है, तारे टिमटिमाते हैं, तो इकहत्तर में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो क्या हो जाएगा, अपवर्तन के कारण। किस कारण, अपवर्तन के कारण जो है तारे वो टिमटिमाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका, का वाला हो जाएगा, पहला वाला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं यहाँ पर कि चलिए पूरा क्वेश्चन आपको दिखा देता हूँ कि निम्नलिखित प्रकार के कांचों में कौन सा एक पराबैंगनी किरणों का विच्छेदन कर सकता है। तो इनमें से एक कौन सा कांच होता है, कौन सा यहाँ पे कांच होता है जो पराबैंगनी जो अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं इनका भी विच्छेदन कर सकता है, तो वो क्या होगा राइट आंसर आपका क्रुक्स कांच, ठीक है, क्रुक्स कांच इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। ये देखिए अच्छा प्रश्न था एक पेज आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है कि संचार में प्रयुक्त जो फाइबर है ऑप्टिकल, ठीक है, जो ऑप्टिकल फाइबर होता है वो किस सिद्धांत पे काम करता है, उसका प्रिंसिपल क्या होता है, तो ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो सभी को पता है टी आ, ये जो टू टी आई आर में टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। क्या होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा, किस चीज़ का, प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन की वजह से होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं किसी तारे का रंग पता चलता है कैसे। अब किसी के तारे के रंग को हम पता लगा, देखिए देख किसी तारे का अगर रंग हम देखेंगे तो किस तरीके का है, उससे पता ये चलता है कि उसका टेम्परेचर कितना है। किसी तारे का टेम्परेचर पता चलता है, हम उसके रंग से पता लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं कि एक अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है। ठीक है, एक अंतरिक्ष यात्री है जो उसको आकाश कैसा दिखाई देगा, तो याद रखेंगे पचहत्तर का राइट आंसर आपका हो जाएगा काला। कैसा? काला दिखाई देगा एक अंतरिक्ष यात्री को आकाश। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं एक कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो, ठीक है, एक कांच की छड़ है इसको रेशम से रगड़ा जाता है तो क्या होगा, तो ये हो जाएगा धनावेशित हो जाता है। क्या होता है, ये पॉजिटिव चार्ज हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं, ये पॉजिटिव चार्ज होता है, हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं यहाँ पे कि दो विद्युत आवेशों के बीच में लगने वाले बल से संबंधित है। ठीक है, दो विद्युत आवेशों के बीच में जो लगने वाला बल है संबंधित है, तो क्या होगा ये आपका राइट आंसर, वो कुलाम का नियम। अब कुलाम का नियम आपने सुना ही होगा क्यू वन क्यू टू वाला। ठीक है, तो याद रखेंगे ये कुलाम का नियम होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि धातुएं विद्युत की सुचालक होती है। इसी तरीके से एक हज़ार प्रश्न इस पीडीएफ में हमने तैयार किए हैं, सारे के सारे प्रश्न देखिए रिवीजन के लिए, क्योंकि हमने टिक कर दिए हैं सारे के सारे आंसर, तो उससे क्या होगा आप दस मिनट में पूरे एक हज़ार क्वेश्चन रिवाइज कर सकते हैं। तो अठहत्तर में देखें तो क्या होगा कि धातुएं विद्युत की सुचालक होती हैं क्योंकि क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्या होते हैं, उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसीलिए धातुएं जो हैं विद्युत की सुचालक होती हैं, विद्युत की कंडक्टर होती हैं लाइट्स की। क्वेश्चन नंबर अगला है कि विद्युत उपकरण में भूमि का उपयोग होता है। ठीक है, जो विद्युत उपकरण है ना उसमें भूमि का जो अर्थ है उसका प्रयोग होता है, तो किस चीज़ के लिए, वो होगा यहाँ पे सुरक्षा के लिए। अब देखिए इसमें एक अर्थ वायर होता है, अर्थ वायर क्या काम करता है, वो सुरक्षा करता है, जितनी भी यहाँ पे मतलब वो लाइट जो है वो ट्रांसफ़र कर देता है आपके अर्थ में। ठीक है, याद रखें। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं कि प्रतिरोध का मात्रक क्या होगा, रेजिस्टेंस का जो मात्रक होगा वो क्या होगा, तो अस्सी का राइट आंसर आपके लिए हो जाएगा, बहुत आसान, ओम। ओम जो है ये आपका प्रतिरोध का मात्रक होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है। ठीक है, एक सामान्य शुष्क सेल की बात कर लेते हैं, एक ड्राई सेल में बात कर लेते हैं, जो इसमें विद्युत अपघट्य होता है वो कौन सा होगा, ammonium chloride. Option number C बिल्कुल सही होगा इसका, क्या होगा, अमोनियम क्लोराइड इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में कहते हैं कि एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है। ठीक है, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है, तो बयासी का राइट आंसर क्या हो जाएगा, होगा सल्फ्यूरिक एसिड। क्या होगा, सल्फ्यूरिक एसिड इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं। ठीक है, लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाई जाती है किस वजह से, उसको बचाने के लिए। ठीक है, किससे, रस्टिंग से, यानी कि इसमें जंग लगने से बचाने के लिए परत चढ़ाई जाती है, इसको कहते हैं गैल्वेनाइजेशन। याद रखेंगे इसको गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला है कि फैराडे का नियम किससे संबंधित है, जो एक फैराडे का नियम है वो किससे संबंधित है, तो 84 का राइट आंसर क्या होगा, विद्युत अपघटन से। किससे, विद्युत अपघटन से फैराडे का नियम संबंधित है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं फ्यूज का सिद्धांत है, ठीक है, जो फ्यूज है ना ये इसका सिद्धांत क्या होता है बेसिकली, तो ये होगा आपका विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव। क्या? विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव होगा, ये फ्यूज का सिद्धांत कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए यहाँ पे तो कहते हैं कि बिजली के बल्ब का जो फिलामेंट है वो किस तत्व का बना होता है, तो बहुत ही आसान ये क्वेश्चन है। तो बिजली के बल्ब का जो फिलामेंट होता है तो वो किस चीज़ का होता है, वो टंगस्टन का होता है। किस चीज़ का? टंगस्टन का होता है। इसका बहुत ही ज़्यादा हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। क्वेश्चन नंबर अगला है कि तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? जो तड़ित चालक है इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो ये हो जाएंगे कौन? बेंजामिन फ्रैंकलिन। कौन? बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा तड़ित चालक का आविष्कार किया गया था। क्वेश्चन नंबर अगला कहता है कि एम्पियर क्या मापने की इकाई है, ठीक है, एम्पियर से हम क्या मापते हैं तो सभी को पता है ये यूनिट होती है किसकी, विद्युत धारा की, जो इलेक्ट्रिक करंट है इसकी यूनिट होती है एम्पियर, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हम अगला देखेंगे। अगले में कहा गया कि एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है, ठीक है, जो कृत्रिम का मतलब क्या है, ठीक है, याद रखेंगे ये आपका मैन मेड होगा, ठीक है, नेचुरल नहीं, जो कृत्रिम होता है जो इंसानों के द्वारा बनाए जाते हैं, तो इसमें सौर सेल इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि उसका सौर सेल जो सौर पैनल लगाए जाते हैं उस पर सोलर पैनल लगाए जाते हैं, इसी से उसको सारी एनर्जी मिलती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति क्या है, ठीक है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की जो युक्ति होगी तो वो क्या हो जाएगी, याद रखेंगे होगा विद्युत मोटर। क्या? विद्युत मोटर इसका राइट आंसर होगा, विद्युत मोटर होगी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए यहाँ पे तो कहते हैं कि बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन कौन सा है, ठीक है, बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए जो प्रयुक्त साधन है वो कौन सा हो जाएगा, तो याद रखेंगे रेगुलेटर। जैसे क्या होता है स्विच बोर्ड पे आपके रेगुलेटर होता है, इससे क्या होता है आप पंखे को रेगुलेट कर सकते हैं कि कितनी धीरे स्पीड से चलना है, कितनी तेज़ से चलना है। क्वेश्चन नंबर अगला है कि साबुन का बुलबुला आवेशित हो जाता है तब, ठीक है, तो साबुन का जो बुलबुला है वो चार्ज हो जाता है, वो आवेशित हो जाता है जब जब वह फैलता है, याद रखेंगे जब वह फैलता है तो क्या होता है वो आवेशित हो जाता है, चार्ज हो जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे अधिक कहाँ होती है, ठीक है, किसी चुंबक की जो आकर्षण शक्ति होती है सबसे अधिक कहाँ होती है, तो दोनों किनारों पर होती है। कोई एक यहाँ पे देखिए बार चुंबक होगा तो ये जो इसकी साइड्स होंगी ना, यहाँ पे सबसे ज़्यादा उसके आ, क्या होगा, ये विद्युत चुंबक के आकर्षण होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि एक स्वतंत्र रूप से लटका हुआ चुंबक सदैव कहाँ ठहरेगा, तो बच्चों वाला क्वेश्चन है। तो एक चुंबक जो है वो हमेशा उत्तर दक्षिण दिशा में लटकता है, याद रखें कि कब, हमेशा उत्तर से दक्षिण दिशा में लटकता है। क्वेश्चन नंबर अगला है कि लेंज का नियम किससे संबंधित है। देखिए कितना अच्छा प्रश्न है, लेंज का नियम आप एक सौ परसेंट देख के ही आप अंदाज़ा लगा लिए होंगे कि कितनी अच्छी पीडीएफ है। तो पंचानवे का राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऊर्जा संरक्षण का। क्या, ऊर्जा संरक्षण इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं कि विषुवत रेखा पर जो नति कोण है उसका मान कितना होता है। ठीक है, विषुवत रेखा का जो नति कोण है मान कितना होता है, सभी का होता है जीरो डिग्री होगी। जैसे मान लीजिए ये पृथ्वी है, ठीक है, इसकी जो बीच की ये होगी ये आपकी जीरो डिग्री, बीचों बीच की रेखा जो है जीरो डिग्री होती है, इसको भूमध्य रेखा विषुवत रेखा कहा जा सकता है, जीरो डिग्री रेखा भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो यहाँ पे चलिए यहाँ पे कहते हैं कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं होनी चाहिए। ठीक है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में जो बल रेखाएं होनी चाहिए वो एक दूसरे के समानांतर होनी चाहिए। कैसे? एक दूसरे के समानांतर होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि न्यूट्रॉन की खोज किसने करी थी? तो, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन ही हो जाएंगे, चैडविक। इसके द्वारा, चैडविक के द्वारा न्यूट्रॉन की खोज करी थी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? चैडविक। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं समस्थानिक परमाणुओं में, ठीक है, समस्थानिक का मतलब क्या है, जो आइसोटोप्स होते हैं ना, इसमें क्या चीज़ें होती हैं, तो याद रखेंगे प्रोटॉनों की संख्या हमेशा समान होती है, जो आइसोटोप्स होते हैं उसमें क्या होती है, प्रोटॉनों की संख्या आइसोटोप्स में समान होती है। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस प्रैक्टिस सेट का, तो इसमें कहाँ गया भैया, तो क्वेश्चन नंबर से तो कहते हैं परमाणु बम निम्न सिद्धांत पर काम करता है। जो परमाणु बम है, जो एटम बम है, किस पे काम करता है, तो नाभिकीय विखंडन पे। याद रखेंगे किस पे, नाभिकीय विखंडन पे काम करता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बिल्कुल सही हो जाएगा आपके लिए। तो उम्मीद है आपको यह सेट समझ में आ गया होगा, आपको अच्छा भी लगा होगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, बहत्तर अड़तीस अस्सी चालीस इक्यासी, ठीक है, बहत्तर अड़तीस अस्सी चालीस इक्यासी पर आप हमको मैसेज कर सकते हैं, आपको वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगी मात्र पैंतीस रुपया में। ठीक, कितने में, पैंतीस रुपया में। मिलते हैं वीडियो, तब तक थैंक यू सो मच।